स्वागत है आपका RN KUSHWAHA YouTube channel में। दोस्तों, मैं आज बात कर रहे हैं एक महामारी की, जो इस टाइम महामारी चल रही है और इस महामारी से किसान बहुत त्रस्त हैं। एक महामारी तो ऐसी चल रही है कि पूरी दुनिया उसे त्रस्त है और अभी वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है, लेकिन उस महामारी में किसान बेचारा बहुत ही त्रस्त है, क्योंकि किसान जो फसल लगाता है और फसल लगाता है इस हिसाब से जैसे कोई बिजनेसमैन है अपनी बिजनेस का जो बजटिंग करता है, उसी हिसाब से किसान भी जो बजटिंग करता है कि हमारा फसल लगा रहे हैं और फसल लगाने के बाद जो हमें उचित दाम मिलेगा तो उस दाम को हम यहाँ इन्वेस्ट करेंगे या घर बनवाएंगे या कुछ भी जो भी चीज़ें हैं, जो भी सपना उन्होंने बना रखा है। लेकिन इस महामारी में किसान अपनी फसलों को कौड़ी के भाव बेचे हैं, सही से दाम उनका नहीं मिला है। आप सोचिए कि किसान पूरे दुनिया का पेट भरता है, किसी के पास बहुत पैसा हो जाए लेकिन खाने में दाल चावल सब्जी रोटी ही खाएगा, और ये जब भी पैदा होगा तो ज़मीन से पैदा होगा। आगे साइंटिस्ट कितना ही चला जाए, कितना ही दुनिया टेक्निकल बेस पे आधारित हो जाए, लेकिन चावल गेहूं सब्जी ये निकलेगा तो धरती से निकलेगा, और ये धरती से जब निकलेगा, किसान खेती करेगा तभी हमें खाने को मिलेगा। किसान इस समय तो त्रस्त हैं और इस महामारी में बहुत ही परेशान हैं, और इस महामारी के चलते एक और महामारी आ गई है जो टिड्डों का हमला, और इससे किसानों को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। किसान इससे बहुत परेशान है। आपको मैं टिड्डों के बारे में बता दें कि एक टिड्डा का मैं आपको अपडेट दे रहे हैं कि टिड्डा करता क्या है। एक टिड्डा जो उसका वजन होता है दो से तीन ग्राम वजन होता है एक टिड्डे का, और एक टिड्डा दो से तीन ग्राम फसल भी खा जाता है। आप सोचिए, बड़ी ताजुब की बात है कि दो से तीन ग्राम वजन होता है और दो से तीन ग्राम फसल भी खा जाता है। और एक बात यह है कि एक टिड्डा एक दिन में डेढ़ सौ किलोमीटर उड़ सकता है। डेढ़ सौ किलोमीटर की एरिया वो एक दिन में कवर कर सकता है। और उसके उड़ने की जो गति होती है उड़ने की जो गति होती है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, 15 किलोमीटर प्रति घंटा वो उड़ने की उसकी गति होती है। और एक मैं आपको आंकड़ा बता दें कि एक वर्ग किलोमीटर में चार करोड़ टिड्डा रह सकते हैं। दोस्तों, जरा इस बात को गौर करिएगा कि एक टिड्डा दो से तीन ग्राम फसल खा रहा है और एक वर्ग किलोमीटर की एरिया में चार करोड़ टिड्डा रह सकते हैं, तो ये कितनी फसल को नुकसान पहुंचाएंगे? क्या किसान परेशान नहीं होगा इस टिड्डों से? और इस टिड्डों की कहानी ये है कि जिस पेड़ पे टिड्डा बैठ जाएंगे उस पेड़ की पूरी पत्तियां खा जाएंगे, जिस फसल में बैठ जाएंगे उस फसल की पूरी पत्तियों को खा जाएंगे, नष्ट कर देंगे। लाखों करोड़ों की फसल कम समय में खा जाएंगे। भारत सरकार ने इस पे सख्ती से रुख किया है और कुछ मशीनें विदेशों से मंगाई जा रही है स्प्रे के लिए। जहां तक जानकारी का सवाल है कि ब्रिटेन से मशीनें मंगाई जा रही है और वो मशीनें स्प्रे के रूप में काम करेगी ताकि ये टिड्डों हैं जल्दी से ये हमारे जो भारत है, भारत को छोड़ दें। और आपको बता दें कि इस भारत में इससे पहले तो अभी थे गुजरात में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, लेकिन इस टाइम ये उत्तर प्रदेश में भी आ चुके हैं। और उत्तर प्रदेश में कई ज़िले में ये जो टिड्डों का हमला है आ चुका है। आपसे मैं कहना चाहते हैं कि किसान भाइयों, इसका उपाय बहुत सिंपल कर सकते हैं। आप परेशान ना होइए, मैं दो तीन उपाय आपको देसी तरीका बता रहे हैं और इस देसी तरीका से आप करिएगा तो इस टिड्डों से निजात पा सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, पहला काम ये करना है कि टिड्डों का दल अगर आ जाए तो आपको शोर मचाना है। पहला काम शोर मचाना है। शोर आप अकेले नहीं, उससे पहले मैं बता दूं आपको कि जिस एरिया में टिड्डा अगर आ जाए तो आपको ध्यान ये देना है कि अकेले काम करने से ये नहीं भागेंगे। उस एरिया के कुछ लोग इकट्ठा हो जाएंगे, इकट्ठा होने के बाद शोर मचाएंगे। शोर मचाने के लिए लोग थाली का इस्तेमाल कर रहे हैं, थाली पीट रहे हैं, तो उसकी आवाज़ से टिड्डे भाग जाते हैं। और बस आपको ध्यान ये देना है कि टिड्डों का जो दल है वो बैठने ना पाए। अगर टिड्डों का दल बैठ जाएगा तो आपको उसे उड़ाने में, भगाने में थोड़ी परेशानी आएगी। दूसरा काम इसका ये करना है कि अगर आपके पास ट्रैक्टर है तो उसका साइलेंसर खोल के उसे चालू कर दीजिए, ताकि वो आवाज़ बहुत भयंकर रूप में करता है, उसके आवाज़ से वो भाग जाएंगे। तीसरा काम आपको ये करना है कि आपको धुआं करना है। जिस जगह पे हैं आप धुआं कर दीजिए तो सारे सारे टिड्डे भाग जाएंगे। धुआं आपको करना कि कैसे है, अगर आप काला धुआं करते हैं तो बहुत बेस्ट है। काला धुआं करने के लिए आपको टायर लेना पड़ेगा या जो गंदे ख़राब जो कपड़े होते हैं इसको आप जलाएंगे तो काला धुआं निकलेगा। बाकी अगर काला धुआं नहीं आपके पास साधन उपलब्ध हैं करने के लिए तो आप जो सफ़ेद धुआं है उसी को कर सकते हैं आप, और उससे भी ये टिड्डे भाग जाएंगे। तो किसान भाइयों, आप परेशान न होइए, इस तीन देसी जुगाड़ का आप इस्तेमाल करिए और जो टिड्डे हैं टिड्डों को अपने खेतों से भगाइए। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप शेयर करिए। लिंक्डइन, व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जितने भी सोशल मीडिया हैं, आप इस मीडिया के थ्रू इसे शेयर करिए ताकि आपका एक छोटा सा प्रयास से किसानों के हेल्प हो सके। और इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाला जो न्यू वीडियो है आपको ये लगातार मिलता रहे। धन्यवाद।